हालो अवरिवन, वेल्कम टू स्टे अपडेट प्रेजेंट इड़ जे के रखान, तो फ्रेंट से लेटास्ट अपडेट दिली पुलीस की तरफ से आ रहा है, दिली पुलीस के अंडर जो फ्रेंट्स आपके हैड कॉंस्टेबल मनिस्ट्रिल 2019 के अंडर 554 वकेंशी के अंडर इसके अंडर ऑनलाइन फार्म फिल अप हुए थे, दोनों रेक्रीटमेंट्स के अंडर, तो इनके रिलेटियर जो फैंस आपके CBT एग्जामिनेशन है, जिन कैंडियेट्स ने भी इन दोनों रेक्रीटमेंट्स के अंडर हैड कॉंस्टेबल मनिस्ट्र और हैड कॉंस्टे आपका सेप्टेमबर 2020 मिड में होगा, एंड में होगा, तो वो जो आपके वाद फेक इनफोर्मेशन उससे रिलेटिड यहाँ पे दिली पुलीस की ऑफिशल वेबसाइट पे, इन दोनों रेक्रीटमेंट्स से रिलेटिड यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे नोट इंफ्पर्मेशन उसे मेडिया पे न ज Convid invoke के जो आपके इंफ्पैसाइट और ऐसोसे मेडिया दिलेटिड के लिए दिसंबर के लास्ट विक 2020 जि से शुरू होगा, यह completely fake है और यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी तक आपका जो CBT examination है इन दोनों recruitment के लिए वो यहाँ पर दिल्ली पुलीस ने उसकी जो dates है अभी decide नहीं की है जैसे ही decide होंगी दिल्ली पुलीस की official website www.dillipolice.nick.in उसकी official website पर dates भी आ जाएंगी और आपके admit card भी friends upload हो जाएंगे आपने किसी भी वीडियो या फिर किसी भी आपको कोई भी जो page मिलता है कोई भी आपको public notice मिलता है आपने उसको तब तक नहीं मानना है जब तक आपको उसकी जो authentic information है www.dillipolice.nick की official website पर नहीं मिलेगी तो जीन कांडिनेट्स ने भी दिल्ली police office के अंडर इन दोनों recruitments के अंडर head constable ministerial 2019 जिसके अंडर आपकी 554 vacancies थी और second आपका head constable जो आपका assistant wireless operator और teleprinter operator जिसके अंडर friends आपकी total 649 vacancies थी जो की आपके online firm December 2019 में fill up हुए थे जिन candidates ने भी इन दोनों recruitments के under farm को fill up किया है वो update रहेंगे दिल्ली police की official website के साथ जैसे ही आपकी CBT examination की new dates update होती है दिल्ली police की official website पर तो next video में हम अच्छे तरिक के से discuss करेंगे कि कैसे आप admit card को अपने mobile से download कर सकते हैं और साथ में friends इन दोनों recruitments से related जो आपका selection criteria है आपकी negative marking होगी या नहीं होगी होगी तो कितनी होगी वो हमने पहले से वीडियो में discuss कर रखा है आपका CBT examination होगा आपको उसके बाद कुन-कुन से criteria रहेंगे physically measurement and during test में क्या रहे का documented verification जो different different आपकी processes है वो वेंस हमने पहले से discuss कर रखी है वो आप directly इस वीडियो के description box में मैं आपको link दे दूँगा वहाँ पर जाके आप अच्छे तरीके से सारी processes को friends से समझ सकते हैं Thank you friends हम कि अ है मैं कि अजसे हैं